Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको 36 साइज़ की डबल कटोरी Blouse की कटिंग बताऊंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें कपड़े को डबल फोल्ड करना है और इसके बाद बैक साइड की लंबाई हमें लेनी है। तो हमें अपने Blouse से वन इंच एक्स्ट्रा ही लेना है। तैयार Blouse हमारा थर्टीन इंच का रहेगा। तो ये देखिए यहाँ पर हमने फोर्टीन इंच पर एक मार्क कर लिया है और इसके बाद हमें शोल्डर के लिए फाइव इंच पर एक मार्क करना है। और ये देखिए यहाँ से हमें इस आर्म होल के लिए सिक्स इंच लेना है और डेढ़ इंच की गोलाई देनी है हमें। तो ये देखिए इस तरह से हल्के हाथों से राउंड शेप करना है और इसके बाद हमें चेस्ट का वन फोर्थ लेना है, nine inch plus two inch extra margin लेना है हमें। इसके बाद वेस्ट के लिए हम सेवन पॉइंट फाइव इंच पर एक मार्क करेंगे, प्लस वन इंच टक्स के लिए plus two inch extra margin. तो ये देखिए इस तरह से दोनों निशानों को आपस में जॉइंट कर देंगे। और इसके बाद हमें नेक विड्थ लेनी है टू इंच और नेक लेंथ हमें लेना है नाइन इंच। आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और इसके बाद हमें बॉक्स बना लेना है और राउंड शेप कर देना है। तो ये देखिए हमने यहाँ राउंड शेप कर दिया है। आप चाहे तो कोई सा भी शेप दे सकते हो अपनी पसंद का। और इसके बाद हमें कपड़े को कट कर लेना है साइड से। तो ये देखिए हमने साइड से फैब्रिक को कट कर लिया है और इसके बाद हम इसको रख कर फ्रंट साइड की कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हमें नीचे साइड से वन इंच एक्स्ट्रा बढ़ाना है फैब्रिक को फ्रंट साइड के लिए। और इसके बाद हमें हुक पट्टी के लिए हाफ इंच लेना है एक्स्ट्रा। तो ये देखिए हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा ले लिया है। और इसके बाद इस तरह से हमें चारों side as it line draw कर लेनी है। और इसके बाद हमें नेक विड्थ लेनी है, जितना हमने बैक साइड लिया था टू इंच। तो ये देखिए हमने यहाँ पर टू इंच लिया हुआ है नेक विड्थ और लेंथ हम यहाँ पर सिक्स इंच लेंगे। और इस तरह से एक बॉक्स बना लेना है और राउंड शेप कर देना है। तो ये देखिए हमने राउंड शेप कर दिया है। इसके बाद हमें हाफ इंच लेना है आर्म होल की साइड और इस तरह से हमें मिला देना है। और हमें बेल्ट के लिए मार्क करना है इस साइड थ्री इंच पर और आर्म होल की साइड हमें ढाई इंच पर मार्क करना है। और इस तरह से हमें दोनों निशानों को आपस में जॉइंट कर लेना है। तो ये देखिए हमने जॉइंट कर लिया है। और इसके बाद हम कटोरी के लिए मार्क करेंगे सिक्स इंच पर। गले की साइड से हमें वन इंच लेना है और आर्म होल की साइड से हमें ढाई इंच लेना है और इस तरह से कटोरी का शेप दे देना है हमें। तो ये देखिए हमने कटोरी का शेप दे दिया है और इसके बाद हमें इसकी कटिंग करनी है। तो ये देखिए इस तरह से हमें फैब्रिक को कट कर लेना है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो ये देखिए हमने कपड़े की कटिंग कर ली है और इसके बाद ये जो कटोरी है इसका हमें डबल कटोरी तैयार करना है। तो इस साइड से हमें ढाई इंच पर एक मार्क कर लेंगे और इस साइड से हम टू इंच पर एक मार्क करेंगे और इस तरह से हल्का सा राउंड कर देंगे और इस तरह से कटोरी को बीच में कट कर लेंगे।
तो ये देखिए हमने कट कर लिया है और इसके बाद हम क्या करेंगे कि फैब्रिक के ऊपर इसको रखेंगे दोनों पीस को और बीच में जो हमें गैप देना है वो वन इंच का देना है। हाफ हाफ इंच हमारा सिलाई मार्जिन में दब जाएगा, इसीलिए यहाँ से हमें वन इंच गैपिंग देना है। गले की साइड हम जैसा है वैसा ही ड्रॉ करेंगे और यहाँ से हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन इतना, और इस साइड हम डेढ़ इंच लेंगे और इस साइड भी हम डेढ़ इंच लेंगे और इसका सेंटर निकाल कर हम डेढ़ इंच ले लेंगे और इन तीनों निशानों को आपस में जॉइंट कर देंगे। तो ये देखिए हमने जॉइंट कर दिया है और इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से इस तरह से राउंड शेप करते हुए कटोरी का शेप देना है हमें और इस साइड हम दोनों निशानों को जॉइंट कर देंगे और बीच में हमें हाफ हाफ इंच इस तरह से कटोरी तैयार कर लेना है और इसके बाद हमें कटिंग करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से डबल कटोरी निकालना बहुत ही इजी हो जाता है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और इसका Blouse बहुत परफेक्ट बनता है। तो ये देखिए इस तरह से हमें बीच में कट कर लेना है और ये हमारी डबल कटोरी रेडी हो चुकी है। अब हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को इस तरह से हमें फोर फोल्ड करना है। पहले से हमारा फैब्रिक डबल फोल्ड था और इस तरह से हमने फोर फोल्ड कर दिया और इसके बाद हम लेंथ लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच और इस तरह से एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और इस तरह से हमें ढाई इंच की गोलाई देनी है स्लीव्स के लिए। और यहाँ पर हमारी मोहरी सिक्स इंच है तो सिक्स इंच पर एक मार्क करेंगे, plus two inch extra margin लेंगे। तो ये देखिए हमारी स्लीव्स रेडी हो चुकी है। अब हमें इसकी कटिंग करनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है और हमें फ्रंट साइड के लिए हाफ इंच का शेप दे देना है इस तरह से। तो ये देखिए हमारी स्लीव्स रेडी हो चुकी है। फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you friends.